हाँ क्या हुआ अपोस्तल जी मारे पास बहुत बड़ी गवाई है अपोस्तल जी ये बेटी मनिशा है और पिछले दिनों में ये बेटी बहुत ही ज्यादा बीमार हो गई थी और डॉक्टर्स ने इसे जवाब दे दिया था जब चुमकार साइब होस्पितल में इस बेटी को एडमिट करवाया गया तो अपोस्तल जी इसके होंट नीले हो चुके थे और एक तरह से इसने अपने प्राण छोड़ दिये थे ये बिलकुल मर चुकी थी लेकिन जैसे ही आपके पास ये मेसेज पहुंचा कि ये बची बहुत ज़्यादा सीरियस है तो आपने वर्ड दिय और आपने प्रेयर की अपोस्तल जी उसी समय इस बच्ची ने अपनी सांसे लेनी शुरू कर दी और उसके बाद इसको पिजी आई में एडमिट किया गया और वहां पर इसकी कंडिशन ओर जदा खराब होनी शुरू हो गई थी कोई भी बचाओ नहीं था आप देख सकते है स्क्रीन के उपर के एमर्जंसी में इसको लटाया गया था लेकिन उसके बाद जैसे ही आपने फोन के उपर इस बच्ची के लिए प्राथना की वोलंटियर रेक्वेस्ट लेकर आए आपसे क्या प्रेयर करें और उस प्राथना के बाद आज ये मुर्दा समान जो बेटी थ जीवत परमेश्वर की हुजूरी में अपनी गवाही दे रही है जिन्दा यहां पर खड़ी है और अपसल जी कोई भी उम्मीद नहीं थी इसके सेल बहुत ज़दा डाउन हो गये थे और इसका धायरड बहुत ज़दा भढ़ गया था इसको जन्डिस भी हो गया था अलग- बिटा कैसा लग रहाँ आज प बेटा कैसा लग रहा तायरा जब जब मुझे बताया गया मेरे को ऐसा लग रहा था कि आज मर गई कल मर गई ऐज मर गई यो जाईlessly क्योंक zaradi कि इसकी हालत को जब मैंने देखा हुर फ़राब थी और मैं Mayna continuously खुदा के सामने इसकी request को रखा और आज permission ने इसको नई life दी है नया जीवन दिया है ठीक है अब खुश हैं? तालीव जाएंगे जोड से permission के लिए अभी हमारे चैनल को subscribe करें हमारे चैनल का नाम है रमन हंस ministries और नीचे दिये गए bell icon पर प्रेस करें आप हमें facebook पर भी follow कर सकते हैं हमारा facebook पेज है रमन हंस ministries हमारा prayer line नमबर है 0160500800 अबी जारा सल्वा्ण